हेलो एवरीवन, कैसे हो। आज की इस वीडियो lecture में हम लोग बात करेंगे INDEFINITE integration से आने वाले प्रॉब्लम को कैसे अप्रोच करना है, उसके प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले एक पॉइंट जो आपको अपने माइंड में बैठा लेना है और नोटबुक पे लिख भी लेना है कि हम जितने सारे फंक्शन हैं सभी को इंटीग्रेट नहीं कर सकते। बहुत सारे ऐसे फंक्शन हैं जिसका integration अभी भी पॉसिबल नहीं है। तो हम सिर्फ वैसे ही फंक्शन को इंटीग्रेट कर सकते हैं जो अपने स्टैंडर्ड या बेसिक या नॉन फॉर्म में हो। और ये कौन से फॉर्म है इसका डिटेल डिस्कशन हमने वीडियो lecture नंबर 1 में किया है, राइट। या फिर दूसरा, हम कैसे फंक्शन को इंटीग्रेट कर सकते हैं, वो सारे फंक्शन जिसको इसमें कन्वर्ट किया जा सकता हो। तो आज की वीडियो lecture का मेन एम या कंसेप्ट वही रहेगा कि हम वो सारे फंक्शन को डील करेंगे जिस फंक्शन को कन्वर्ट किया जा सकता हो स्टैंडर्ड या बेसिक या नॉन फॉर्म में, तभी हम इंटीग्रेट कर पाएंगे। तो इसमें कन्वर्ट करने के हमारे पास दो तरीके हैं, एक को बोलते हैं सब्सटीट्यूशन मेथड और दूसरे को बोलते हैं पार्शियल फ्रैक्शन मेथड। तो सबसे पहले सब्सटीट्यूशन मेथड में हम कैसे करेंगे उसको मैं एक एग्जांपल के थ्रू ही समझाता हूँ। जैसे यहाँ पे ध्यान से देखो कि इस फंक्शन का हमें integration करना है। अगर आप सपोज करो कि सिर्फ आपको मैं साइन x देता तो उसका ईजिली आप कर लेते, बट यहाँ पे साइन के अंदर भी x² plus 1 है और बाहर भी एक फंक्शन है, राइट। तो अब ये अपने स्टैंडर्ड या बेसिक या नॉन फॉर्म में नहीं है, तो मैं इसको कन्वर्ट कर सकता हूँ। अगर मैं सपोज करता हूँ कि ये जो अंदर वाला फंक्शन है x² plus 1, उसको मैं मान लेता हूँ कि ये फंक्शन मेरा t के बराबर है, सपोज that. तो दोनों साइड डिफ्रेंशिएट कर दो तो ये क्या हो जाएगा, 2x dx plus 0 is equal to dt। अब इसको क्या कर दो, इसमें सब्सटीट्यूट कर दो। तो ध्यान से देखो x² plus 1 की जगह क्या आ जाएगा t, और 2x dx की जगह क्या आ जाएगा dt। तो ध्यान से देखो ये क्या हो जाएगा, integration ऑफ 2x और dx की जगह क्या हो जाएगा dt, तो यहाँ मैंने dt कर दिया, और sine of x² plus 1 की जगह t, तो sine of t dt। तो आप ध्यान से देखो ये अपने स्टैंडर्ड या बेसिक या नॉन फॉर्म में आ गया, क्योंकि we know कि cos का डेरिवेटिव माइनस साइन t होता है, तो इसलिए साइन t का integration क्या हो जाएगा, minus of cos t plus c। चूंकि हमें जो गिवन था फंक्शन वो x में गिवन था, तो हम t को फिर रिप्लेस कर देंगे, t is equal to क्या हो जाएगा x² plus 1, तो ये क्या हो जाएगा minus of cos of x² plus 1 plus c। तो ये हमारा integration आ चुका है। तो इसी को बोलते हैं सब्सटीट्यूशन मेथड। एग्जाम्पल नंबर 2 में इसको इंटीग्रेट करना है। तो अगेन यहाँ पे हमें सोचना पड़ेगा कि अगर मैं रूट एक्स को समथिंग पुट करता हूँ तो इसका डिफ्रेंशिएशन 1/2 रूट एक्स होता है। चूंकि नीचे में मुझे रूट एक्स दिखा है इसके लिए ऐसा थिंक करना पड़ रहा है। तो सपोज that कि रूट एक्स को मैं पुट करता हूँ सम अनदर फंक्शन t, दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा 1 upon 2 root x d x किसके बराबर हो जाएगा, dt के बराबर हो जाएगा। लेकिन हमें क्या चाहिए, dx by root x. तो ध्यान से देखो dx by root x किसके बराबर हो जाएगा, ये 2 उधर मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो we can say dx by root x is 2 dt। तो अगेन आप सब्सटीट्यूट कर दो तो ये क्या हो जाएगा, integration of tan 4 root x की जगह क्या हो जाएगा t, तो ये हो जाएगा tan 4t sec square t, और dx की जगह ध्यान से देखो क्या हो जाएगा, dx by root x की जगह 2 dt, तो ये इंटू में 2 dt। अब अगेन इस टाइप का फिर से ये स्टैंडर्ड फंक्शन में नहीं आया, तो फिर से हमें सोचना पड़ेगा, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना पड़ेगा। तो अगेन we can let कि we know कि tan का डेरिवेटिव क्या होता है, सेक स्क्वायर, चूंकि मुझे यहाँ पे सेक स्क्वायर दिख रहा है, तो ऐसे आपको देखना, आपको दिख जाएगा फंक्शन में ही कि किसको क्या पुट किया जाए जिससे उसका डेरिवेटिव भी उसमें मिल जाए, राइट। तो अगर अगेन मैं पुट कर रहा हूँ tan t को एक अनदर फंक्शन u, तो ध्यान से देखो दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा, sec square t d t is equal to d u। तो अगेन इसको भी आप क्या करेंगे यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देंगे। तो ध्यान से देखो tan t अगर u है तो ये क्या हो जाएगा, integration ऑफ u की पावर 4, और ध्यान से देखो sec square t d t तो du हो गया, इंटू में du, और यहाँ पे एक आपका 2 था ही, राइट। तो ये आ चुका है। अब ये एक नॉर्मल या स्टैंडर्ड या बेसिक फॉर्म में आ चुका है, तो इसका integration क्या होता है हमें मालूम ही है, u की power 5 by 5 into 2 plus some constant that is c। अब u क्या था आपका, ध्यान से देखो tan t, तो इसको कन्वर्ट कर दो आप, तो कन्वर्ट कर सकते हैं तो क्या हो जाएगा tan की power 5t by 5 into 2 plus c, और फिर we know की t किसके बराबर था, रूट एक्स के, तो फिर इसको कन्वर्ट कर सकते हो, तो फाइनल integration क्या आ जाएगा, tan की power 5 root x by 5 into 2 plus c। तो this is your final integration. तो ध्यान से समझो, तो यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है कि आपको देखना है कि किसको सब्सटीट्यूट किया जाए, यही बस एक आपको विजुअलाइज करना है। Example number 3, integration of sec x d x, but again sec x जो है वो अपने स्टैंडर्ड या बेसिक या नॉन फॉर्म में नहीं है, तो इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, थोड़ा हमें सोचना पड़ेगा। मैं इसी को क्या लिख सकता हूँ, sec x, ऊपर नीचे मैंने sec x plus tan x से क्या कर दिया, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ध्यान से देखो, ये थोड़ा सा हमें एक्स्ट्रा थिंक करना पड़ेगा, राइट। अब मैं क्या कर सकता हूँ, ये जो फंक्शन है इसको अनदर फंक्शन मान सकता हूँ। तो अगर मैं सपोज करता हूँ कि sec x plus tan x एक u function है, तो डेरिवेटिव कर दो दोनों साइड, दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे तो sec x का क्या हो जाएगा, sec x into tan x, और tan x का क्या हो जाएगा, sec square x, और ये पूरा आपका क्या रहेगा, dx is equal to du।
यहाँ पे ध्यान से देखो, अगर sec x common लेंगे तो यही आ जाएगा sec x plus tan x, तो ऊपर वाला पूरा जो है वो यही हो गया, और ये dx किसके बराबर, du के। तो यहाँ से देखो अगर इसको सब्सटीट्यूट कर देंगे तो ये पूरा ऊपर वाला du के बराबर है और नीचे वाला आपका क्या हो गया u, तो ये integration du by you हो गया, और 1 बाई you का क्या होता है ln u, और ln u plus some constant हो जाएंगे, और u की जगह क्या पुट कर देंगे ये, तो फाइनल इसका integration क्या हो जाएगा ln of sec x plus tan x plus c। तो ध्यान से देखो इसका भी integration हो गया है। तो यहाँ पे ये जो तीन एग्जाम्पल लिए हैं बेटा ये बहुत अच्छे हैं, परफेक्ट हैं। आपको बस यही तीन पॉइंट ध्यान रखना है सब्स्टिट्यूशन मेथड में, इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। पहला पॉइंट तो ये कि आपको ऑब्जर्व करना है, विजुअलाइज करना है कि किस फंक्शन को पुट किया जाए जिससे कि उसका डेरिवेटिव भी उसी में मिल जाए। तो ये एग्जाम्पल नंबर 1 में समझाया। एग्जाम्पल नंबर 2 में ये समझ में आया हमें कि हमें हो सकता है कि एक से ज़्यादा बार भी सब्स्टिट्यूट करना पड़ जाए, उसके लिए भी हम रेडी हैं। और एग्जाम्पल नंबर 3 में ये समझाया हमें कि कभी कभी हमें एक्स्ट्रा थिंक करना पड़ेगा, कुछ मल्टीप्लाई या डिवाइड करना पड़ेगा, थोड़ा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, तब जा कर के फिर हम integration कर सकते हैं। तो इन तीनों का जो बेसिक एम है वो वही है कि आप किसी भी तरह कर कर करके इस फॉर्म में लेकर के आए हैं। जैसे देखो यहाँ पे इस फॉर्म में लेके आना पड़ा, फिर यहाँ पे इस फॉर्म में लेके आना पड़ा, फिर यहाँ पे इस फॉर्म में। These are the basic या स्टैंडर्ड या नॉन फॉर्म। इस फॉर्म में एक बार आ गया तो फिर integration ईजी होगा, हम डायरेक्ट इंटीग्रेट नहीं कर सकते। अब जो हमारे पास दूसरा मेथड है जिसके थ्रू हम एक नॉन स्टैंडर्ड फंक्शन को स्टैंडर्ड या नॉन फॉर्म में ला सकते हैं, that is called partial fraction method. तो इस मेथड को भी अच्छे से समझना है, आपको कैसे सोचना है। यहाँ पे ध्यान देना है कि नीचे जो x की पावर होगी वो एक ज़्यादा होगी ऊपर वाली पावर से। जैसे यहाँ पे ध्यान से देखो, अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो x² आएगा, यहाँ पे x की पावर 1 है। तो ऐसा नहीं है कि आपको ऐसे फैक्टराइज फॉर्म में गिवन होगा, आपको हो सकता है कि वो क्वाड्रेटिक फॉर्म में गिवन हो, पहले आप फैक्टराइज कर लेंगे। और इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, इसी फंक्शन को a upon x minus a और plus b upon x minus b। उसके बाद क्या करेंगे, कंपेयर कर देंगे, तो यहाँ से a और b आपको आ जाएगा। इसको अगर कंपेयर करेंगे तो ध्यान देना a और b जो आएगा वो एक नंबर के फॉर्म में आएगा, ऊपर में कोई x की पावर नहीं आएगी, राइट। वैसे ही सेकेंड अगर इस टाइप का फॉर्म हो तो यहाँ पे जो ध्यान देना है कि अगर सेम रूट का पावर रिपीट हो रहा है तो आपको कैसे करना पड़ेगा, again a upon x minus a, चूंकि यहाँ पे पावर 2 था तो फिर b upon x minus a का होल स्क्वायर, और फिर ये सिंपल पावर था तो c upon x minus b। तो कहने का क्या मतलब है, अगर पावर 1 होगा तो एक ही बार लिखना है, power 2 3 4 and so on होंगे तो पहले फर्स्ट पावर में लिखेंगे फिर सेकेंड पावर में। ऐसा जैसे मान लो यहाँ पे पावर 3 होता तो पहले फर्स्ट पावर में लिखते, फिर सेकेंड पावर में, फिर थर्ड पावर में भी लिखते। तो इस टाइप से आपको करना है। तो इस पॉइंट का ये मतलब है, ये समझना है। वैसे ही कहीं पे अगर एक ऐसा क्वाड्रेटिक आ रहा है जिसको आप फैक्टराइज नहीं कर पा रहे हो, जिसका फैक्टराइजेशन पॉसिबल नहीं है, तो फिर ऐसे केस में अगर इस टाइप का फॉर्म आ रहा है तो ये तो पावर 1 वाले हैं तो ऐसे लिख देंगे a upon x minus a plus, आप जब ये वाला का फैक्टराइजेशन पॉसिबल नहीं होगा तो आप ऊपर में लिखेंगे इस टाइप से b x plus d, so that कि इसको मैं अगर सब्सटीट्यूट करूँगा तो इसका डेरिवेटिव इसमें आ जाए। तो ये एक आपको तीन आइडिया दिया हूँ जिसके थ्रू पार्शियल फ्रैक्शन मेथड से हम एक नॉन स्टैंडर्ड फॉर्म को स्टैंडर्ड फॉर्म में ला सकते हैं। इस मेथड को अगेन मैं एक सिंपल एग्जांपल समझाता हूँ। जैसे यहाँ पे सपोज करो इसका integration करना है, तो यहाँ पे ध्यान देना अभी ये अपने नॉन या स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, तो मैं इसको कन्वर्ट कर सकता हूँ। कैसे, तो ध्यान से देखना, आपके पास क्या है 5x minus 5 upon x square minus 5x plus 6। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ध्यान से देखो 5x minus 5 upon, इसको फैक्टराइज कर दो तो क्या हो जाएगा x minus 2 into x minus 3। तो ये ध्यान से देखो तो ये इस फॉर्म में आ गया आपका, राइट। अब मैं इसी को क्या लिख सकता हूँ, a upon x minus 2 plus b upon x minus 3। ध्यान दे ये और ये इक्वल है, राइट। तो अब हम a और b कैसे निकालेंगे कंपेयर करके, तो पहले तो इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ, तो क्या हो जाएगा a times of x minus 3 plus b times of x minus 2 divided by x minus 2 into x minus 3। तो यहाँ से ध्यान से देखो तो क्या हो जाएगा a x minus 3a plus b x minus 2b upon x minus 2 into x minus 3। अब यहाँ पे ध्यान से देखो ये जो फंक्शन है आपका और ये वाला दोनों इक्वल ही है, राइट। तो कंपेयर कर दें, नीचे वाले तो सेम ही है, ऊपर वाले को कंपेयर करना है। तो यहाँ पे ध्यान से देखो x का कोफिशिएंट क्या है a plus B, वो किसके बराबर आना चाहिए, 5 के बराबर आना चाहिए। यहाँ पे x का कोफिशिएंट 5 है और वैसे ही कांस्टेंट टर्म यहाँ पे क्या है -3a minus 2b, ये किसके बराबर आना चाहिए -5 के। इन दोनों को सॉल्व कर लो, दो इक्वेशन दो अननोन, तो यहाँ से आपको a आ जाएगा -5 और b आ जाएगा 10। तो ये कहने का मतलब हुआ, तो कहने का क्या मतलब हुआ कि ये जो है इसको मैं लिख सकता हूँ integration ऑफ, अब देखो इसको सिंपल हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं -5 by x minus 2 plus 10 by x minus 3, right, और इस पूरे का dx। अब इसको क्या लिख सकते हैं, integration of -5 by x minus 2 dx plus integration of 10 by x minus 3 dx। तो ये तो 5 एक कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, 1 अपॉन एक्स का क्या होता है ln x, तो ये क्या हो जाएगा माइनस में 5 ln of x minus 2 plus में 10 ln of x minus 3 plus c। तो ध्यान से देखो ये integration आपका आ चुका है। तो कहने का ये मतलब है कि जब भी आपको इस फॉर्म में गिवन होगा तो पहले नीचे वाले को फैक्टराइज कर लें, फिर ए बी के फॉर्म में लिख लें और ए बी कंपेयर करके निकाल लें, तो ये एक सिंपल बेसिक या नॉन या स्टैंडर्ड फॉर्म में आ जाएगा, फिर हम इजीली इंटीग्रेट कर सकते हैं। इसमें ज़्यादातर 1 अपॉन एक्स वाला फॉर्म लगेगा, that is ln x आ जाएगा।
एग्जाम्पल नंबर 2 में इस टाइप से है और इसका integration करना है। तो यहाँ पे ध्यान देना, नीचे जो x की पावर 2 है ऊपर भी x की पावर 2 है, तो अभी आपको एक पावर कम करके लाना पड़ेगा, जो आपको समझाया था कि जब भी पावर जो होगा नीचे वो एक ज़्यादा होगा ऊपर वाले से। तो यहाँ पे ये अगेन अपने स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, तो इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। तो कैसे करेंगे, पहले क्या करेंगे, इससे इसमें डिवाइड कर देंगे, राइट। तो ध्यान से देखो, मैंने डिवाइड किया यहाँ पे, तो डिवाइड करेंगे तो 1 टाइम्स में जाएगा और ये आ जाएगा। अब कुछ बच्चे को ये चीज़ समझ में नहीं आता है, तो उसको भी मैंने सिंपल वे में समझाया कि जैसे ध्यान से देखो, ये डिवाइड तो हमें करना आता है, जैसे 3 से डिवाइड करना हो 11 में तो 3 3 तो 9 होता है, 2 बचता है। तो इसको कैसे लिख सकते हैं, जो आपका आया है ये 3 जितना टाइम्स में लगा ये this plus जो बचा हुआ है शेषफल, राइट, डिवाइडेड बाय जिससे डिवाइड किया ये होता है। तो इसको भी उसी फॉर्म में हम लिख सकते हैं। तो ध्यान से देखो कैसे किया, जो आया तो ये आया, तो इसको लिख सकते हैं 1, उसके बाद फिर प्लस, प्लस का साइन, जो बचा तो बचा कितना है 5x minus 5 upon जिससे डिवाइड किया that is x square minus 5x plus 6। अब ध्यान से देखो तो इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो फिर से यही आ जाएगा, क्योंकि हम चेंज नहीं कर सकते। तो अब इसको हम स्प्लिट कर देंगे तो integration 1 dx हो जाएगा और ये वाला 5x minus 5 upon x square minus 5x plus 6 ये हो जाएगा आपका dx और इसका integration. तो इसका integration तो सिर्फ हो जाएगा x, right. और इसका अभी बताया था आपको कि ये एक क्वाड्रेटिक ऐसा जिसका फैक्टर इजीली हो जाएगा x minus 2 और x minus 3, right. तो इसका भी आपको बताया था कैसे करना है, a upon x minus 2 plus b upon x minus 3 और वहाँ से a भी निकाले थे तो ये आ गया था, याद करो तो इसको लिख सकते हैं माइनस में 5 अपॉन x minus 2, right, और इसका integration dx और फिर प्लस में वो आ जाएगा 10 अपॉन x minus 3 और इसका integration dx। तो फाइनली ये क्या आ जाएगा x, ये माइनस इधर जाएगा तो माइनस में 5 log x minus 2, right, फिर प्लस 10 log x minus 3 और प्लस सम कांस्टेंट। तो मेरे कहने का जो मतलब है वो ये समझना है कि यहाँ पे ये चीज़ें हैं कि अगर कहीं पे दोनों पावर सेम हो ऊपर नीचे की तो पहले एक बार डिवाइड कर करके एक इस फॉर्म में लेके आना, फिर जो एज यूजुअल जहाँ यहाँ पे बताया वो चीज़ें। अगर कहीं पे फैक्टराइज नहीं होगा तो फिर आप सिर्फ b नहीं मानेंगे, bx plus D और इस टाइप से करेंगे। तो ये एक प्रॉपर आपको आइडिया दिया हूँ कि पार्शियल फ्रैक्शन मेथड से कैसे जाते हैं। और तीसरा जो मेथड है अपने पास integration का, that is integration by parts. और ये तब लगाना है जब दो फंक्शन आपका मल्टीप्लिकेशन में हो, या फिर हम ऐसा भी बोल सकते हैं फंक्शन डिवीजन में हो तो, क्योंकि डिवीजन को भी क्या लिख सकते हैं एक तरह से मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में f x into 1 by g x, तो ये बात हो गया, ये मल्टीप्लिकेशन ही हो गया। तो इस टाइप के फॉर्म में हो, दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन हो या डिवीजन हो तो आप यूज कर सकते हैं, राइट। यहाँ पे आपको एक फंक्शन को 1 मानना है और सेकंड फंक्शन को 2 मानना है। ये क्यों उसके बारे में बता रहा हूँ। तो जब दो फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में होंगे तो उसका integration कैसे होगा, फर्स्ट फंक्शन Into integration of second function. ध्यान से देखो ये फर्स्ट फंक्शन हो गया into integration of second function minus, ध्यान देना जो फर्स्ट फंक्शन माना उसका डेरिवेटिव, फिर जो सेकेंड फंक्शन माना उसका integration, राइट, और फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इस पूरे का integration है। तो इसलिए ध्यान देना यहाँ पे हमने इसको स्क्वायर ब्रैकेट में लिया हुआ है कि फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव उसको मल्टीप्लाई करना है सेकेंड फंक्शन के integration से, और फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई कर करके फिर से integration लेना है। तो ये है इसका स्टैंडर्ड या बेसिक फॉर्म। तो यहाँ पे जो एक पॉइंट आता है कि सर फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन किसको एज्यूम करेंगे, तो उसके लिए भी सिंपल ट्रिक मैं दे रहा हूँ, आप याद रखेंगे I let word, आई से हो गया इनवर्स, एल से हो गया लॉगरिथमिक, ए से अल्जेब्रिक, टी से ट्रिग्नोमेट्रिक, ई से एक्सपोनेंशियल। इसी ऑर्डर में आपको एज्यूम करना है। ये फर्स्ट नंबर पे प्रायोरिटी में आएंगे, ये सेकंड नंबर पे, ये थर्ड, ये फोर्थ एंड ये फिफ्थ नंबर पे आपको ऐसे एज्यूम करना है। अगेन इस कंसेप्ट को एक सिंपल एग्जांपल से समझते हैं। जैसे यहाँ पे integration करना है x into cos x का, राइट। तो अब यहाँ पे आप सब्स्टिट्यूशन मेथड नहीं लगा सकते हो, पार्शियल फ्रैक्शन मेथड नहीं लगा सकते हो। तो अब यहाँ पे ध्यान से देखो ये दो फंक्शन का क्या हो गया, मल्टीप्लिकेशन हो गया, तो हम integration बाय पार्ट्स करेंगे। और यहाँ पे किसको फर्स्ट फंक्शन लेंगे किसको सेकंड, तो वो इस ट्रिक से आ जाएगा। यहाँ पे एक अल्जेब्रिक है x और एक ट्रिग्नोमेट्रिक है, तो पहले कौन आ रहा है अल्जेब्रिक, उसके बाद ट्रिग्नोमेट्रिक। तो अल्जेब्रिक को आप ले लेंगे फर्स्ट और इसको सेकेंड, तो उसके बाद सिंपल हो गया। ध्यान से देखो इस रूल को लगा देना है, तो first function into integration of second, तो cos x का integration, तो you know sin x का डेरिवेटिव होता है cos, तो cos का integration क्या हो जाएगा sin x, फिर minus integration of derivative of first function, first function का डेरिवेटिव हो जाएगा 1 into integration of second function, cos x का integration अभी देखा आपने sin x, और इस पूरे का फिर से क्या था integration. देखो derivative of first function, integration of second function और उस पूरे का फिर से integration. तो अब यहाँ पे ध्यान से देखो तो ये क्या हो जाएगा x sin x, और sin x का integration माइनस में cos x होगा, माइनस ऑलरेडी है तो ये plus cos x plus c। तो इस टाइप से आपको करना है, this is called integration by parts. वैसे ही एग्जांपल नंबर 2 ध्यान से देखो, सिर्फ क्या है log x dx। अब log x का integration तो मालूम नहीं है क्योंकि ये बेसिक या स्टैंडर्ड फॉर्म है नहीं, तो आप कैसे करेंगे, तो यहाँ पे एक्स्ट्रा में थिंक करना है। log x को लिख सकते हैं 1 इंटू log x, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब 1 आपका अल्जेब्रिक है और log logarithmic function है, तो पहले कौन आ रहा है लॉगरिथमिक, उसके बाद अल्जेब्रिक, मतलब इसको आप मानेंगे फर्स्ट फंक्शन और इसको मानेंगे सेकेंड फंक्शन। और again u into v rule या दो फंक्शन का प्रोडक्ट वाला रूल लगा देंगे। तो ध्यान से देखो आपको क्या करना है, फर्स्ट फंक्शन, तो first function into integration of second function, second function का integration 1 का integration सिर्फ क्या हो जाएगा x, right, minus integration of derivative of first function log x का derivative 1 by x, second function का integration 1 का integration x, और इस पूरे का फिर से integration that is dx। तो ये x से x cancel हो जाएगा, तो ध्यान से देखो ये क्या आ गया x log x, और ये सिर्फ dx, तो integration क्या हो जाएगा माइनस एक्स प्लस सी, तो ये इस टाइप से आ गया। तो ये जो कंसेप्ट है वो अच्छे से समझ लेना आपको कि किस टाइप से करना है। तो ओवरऑल मैंने आपको तीन कंसेप्ट बताया, एक सब्सटीट्यूशन, एक पार्शियल फ्रैक्शन और एक integration बाय पार्ट्स। तीनों में एग्जाम्पल से समझाया। अगर ये बेसिक पॉइंट ये चीज़ समझ गए आप तो ईजिली आपका integration हो जाएगा। हर में आप ध्यान से देखो कंसेप्ट एक ही है कि आपको स्टैंडर्ड या बेसिक या नॉन फॉर्म में लाना है नॉन स्टैंडर्ड वाले को। अगर वो आ गया तो इजीली इंटीग्रेट हो पाएगा, नहीं आया तो फिर integration आपके लिए टफ रहेगा। तो I hope मेरा ये प्रयास आपको पसंद आया होगा। आप इस तरीके से आप किसी फंक्शन को इंटीग्रेट कर सकते हो। Thank you.